Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं बताऊंगी गाजर मटर की रेसिपी किस तरह से बनाना है। अगर ये मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा, साथ में सब्सक्राइब और एक छोटी सी घंटी उसे भी दबा दीजिएगा ताकि जो मेरी नई नई वीडियो है आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। मैंने यहाँ पर तीन गाजर लिया है रेड, आप चाहे तो ऑरेंज भी ले सकते हैं, लेकिन ये सीजनेबल है। लाल वाले जो होते हैं वो ज़्यादा अच्छा होता है खाने में और सब्ज़ी भी बहुत ही टेस्टी बनती है। आपकी चॉइस है, अगर आप किसी और सीज़न में बनाएंगे तो फिर आप दूसरे गाजर भी ले सकते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर गाजर को छील लूँगी। गाजर मटर सीजनेबल सब्जी है, खाने पे बहुत ही अच्छा लगता है और सबसे जल्दी बन जाता है। पाँच से सात मिनट में आपका सब्जी बिल्कुल रेडी है। अगर आप प्रेशर कुकर में बनाएंगे तो और भी जल्दी बन जाता है। मैंने यहाँ पर आलू नहीं दिया, आप चाहे तो आलू भी दे सकते हैं। मैंने गाजर को कुछ इस तरह से काटा है, जो बड़े साइज है मैंने इनको दो टुकड़ों में काटा है और जो छोटा है मैंने उनको गोल गोल ही निकाल लिया है। ये देखिए, इससे क्या है कि जो एक साइज होगा वो मेंटेन रहेगा, तो सारे एक साथ ही सीज जाएंगे। वरना अगर हम छोटे बड़े साइज काटेंगे तो गाजर सीजन में थोड़ा टाइम लगाएगा, कुछ हमारे जल्दी सीज जाएंगे, कुछ बाद में, तो इसलिए मैंने एक साइज ही काटा है। अब गाजर और मटर को धो लेंगे बहुत ही अच्छे से। ये देखिए मैंने धो लिया है। कढ़ाई गर्म हो गई है। अब मैं थोड़ा सा ऑयल ऐड करूंगी। हमें बहुत ज़्यादा ऑयल बिल्कुल भी नहीं देना है, हमें थोड़ा सा ही ऑयल देना है क्योंकि ये सूखी सब्जी होगा। गैस को हम लो कर देंगे और तेल गर्म हो जाने पे मैं यहाँ दे दूँगी आधी चम्मच जीरा, साथ ही साथ मैं यहाँ दे दूँगी आधी चम्मच सौंफ। मैंने यहाँ पर तीन हरी मिर्च को बीच में से चीरा लगाया है, मैं ऐड कर दूँगी। और फिर सेकंड फ्राई होने के बाद जो गाजर मटर है मैं ऐड कर दूँगी। अच्छे से करछे से मिक्स कर लूँगी ताकि जो नीचे मसाला है वो हमारे ना जले। मेरा थोड़ा सा ब्राउन हो गया, ये देखिए तेल बहुत ज़्यादा गर्म हो गई थी मेरी। अब मैं दे दूँगी एक चम्मच हल्दी पाउडर। ये छोटी चम्मच है तो आप अपने हिसाब से देखिए कितना है आपकी सब्जी की क्वांटिटी, उस हिसाब से आप हल्दी और नमक स्वाद अनुसार ही रखिए। एक चम्मच नमक अच्छे से मैं मिक्स कर दूंगी और दो से तीन मिनट के लिए ढक के छोड़ दूंगी सब्जी को फ्राई होने के लिए। और जो स्टीम होगा ना, जब वो हम ढकेंगे तो इससे क्या होगा, गाजर और मटर हमारे साथ ही साथ सीजते भी रहेंगे, बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगा। दो मिनट हो गया है, ये देखिए गाजर और मटर फ्राई भी हो गया और साथ ही साथ सीज भी गए। अब मैंने यहाँ पर एक छोटा टमाटर को मिक्सी में ग्राइंड करके प्यूरी बना रखा है, पेस्ट, मैं वो ऐड कर दूँगी। आप चाहे तो कद्दूकस करके भी दे सकते हैं। अगर आपको काट के देना है तो आप पहले जो तेल में छौंक लगाया आप तब दे दीजिए। साथ ही साथ मैं यहाँ दे दूँगी एक चम्मच देगी मिर्च पाउडर, करछी से अच्छे से मिक्स कर देंगे। दो मिनट के लिए छोड़ देंगे लो फ्लेम गैस पे फ्राई होने के लिए और बीच बीच में करछी चलाते रहेंगे ताकि नीचे ना लगे और ना जले।
मैंने यहाँ पर एक टुकड़ा अदरक को कद्दूकस कर रखा है, अब मैं ऐड कर दूँगी। आप चाहे तो जब मिक्सी में टमाटर को किया था तभी आप अदरक को एक साथ ही पेस्ट कर सकते हैं। अब तीन से चार मिनट तक लो फ्लेम गैस पे हम बहुत ही अच्छे से पकाएँगे कि हमारे जो मटर और गाजर है वो सीज जाए। आधे सीज गए हैं और आधे हमें सिजाना है। और बीच बीच में करछी चलाते रहेंगे ताकि नीचे ना लगे और ना जले। ये देखिए हो गया है गाजर मटर की सब्ज़ी। गाजर हमारे पूरी तरह से सीज गया है। अगर आप चाहें तो थोड़ा सा पानी दे के भी सिझा सकते हैं या प्रेशर कुकर में बनाएँगे तो पानी की बिल्कुल भी नीड नहीं है। वो जो प्रेशर कुकर है वो स्टीम लगते लगते सीज ही जाता है और बहुत ही जल्दी बनता है। अगर आपको गरम मसाला देना है तो एंडिंग में आप थोड़ा सा गरम मसाला दे सकते हैं, मैंने दिया नहीं है। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा, साथ में सब्सक्राइब और एक छोटी सी घंटी है उसे भी दबा दीजिएगा ताकि जो मेरी नई नई वीडियो है आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो चलिए बाय, टेक केयर।